SAT reserve order और Arshad Warsi appeal against SEBI. YouTube pump and dump case, SAT reserve order in appeal filed by Arshad Warsi and his wife. क्या है साहब ऐसा मामला, क्या होती है SAT, क्या है अरशद वारसी केस, सारी बातें आज के सेशन में हम जानेंगे। लेकिन इससे पहले एक खबर आप 16 मार्च की देखिए। क्या खबर है? बॉलीवुड एक्टर अरशद वारसी SAT में गए। अब ये SAT जो बार बार आ रहा है, ये असल में है क्या, इसको समझाएंगे। लेकिन उससे पहले एक मामला यहां लिखी हुई लाइन में पढ़िए। असल में 2 मार्च को जो भारत की security exchange board of India है, सेबी, जो कि शेयर मार्केट से संबंधित तमाम चीजों पर निगरानी रखती है, ने 45 लोगों को बार कर दिया। 45 लोगों को बार कर दिया, एंटिटीज को बार का मतलब मना कर दिया। SEBI barred 45 entities including Arshad Warsi and his wife Maria Goretti from the securities market in cases related to manipulating the share prices of Sadhana Broadcast and Sharpline Broadcast through misleading video on YouTube. आज के सेशन में YouTube पर YouTube की ही चर्चाएं की जा रही हैं। इस समय जो भी मीडिया है उस मीडिया में YouTube का जो मीडिया है इसकी चर्चाएं हो रही हैं। यानी प्रिंट मीडिया पे YouTube यानी ऑनलाइन मीडिया की चर्चाएं हैं। इससे दर्शाता है कि इस समय सोशल मीडिया बहुत ज्यादा प्रभावी हो चुका है। जो लोग इसको समझ रहे हैं कि ये प्रभावी हो चुका है, वो लोग इससे काम भी निकाल ले रहे हैं। और जो लोग अभी भी इसे अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं कि नहीं एक दिन हम सोशल मीडिया को हरा देंगे, वो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ कर लेंगे। जैसे चलिए मैं आपको बताता हूं मेरे प्यारे साथियों, हुआ क्या, यहां पर एक मसला है यूट्यूब का। क्या मसला है? अरशद वारसी और उनके साथ कुछ ऐसे 45 लोगों को सेबी ने मना कर दिया, बैन कर दिया है कि अब आप ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे भाई, ऐसा क्या हो गया? और जब बैन किया गया तो अरशद वारसी सेबी के इस कथन के विरुद्ध, सेबी के ऊपर एक अपीलेट ट्रिब्यूनल होता है, that is security appellate tribunal, वहां जाकर अपना पक्ष रखने पहुंचे और उन्होंने अपना पक्ष जब रखा तो SAT ने फैसला सुनाया है। वो अभी सुनाया नहीं है, माफी चाहूंगा, फैसला किया है। वो अपने पास रिजर्व रखा है। रिजर्व का मतलब बाद में समय आने पर पब्लिक कर दिया जाएगा। तो वारसी जो है वो SAT यानी securities appellate tribunal सेबी के अगेंस्ट, कि सेबी ने मेरे खिलाफ गलत निर्णय दिया है, इसके खिलाफ अपील करने गए। और यहां पर उनकी वाइफ और उन्होंने कहा कि साहब हम YouTube videos में हैं ही नहीं और हमने कुछ भी ऐसा प्रमोट किया ही नहीं। तो ऐसी स्थिति में आपसे, हाँ, हालांकि they did confirm that their connection with Manish Mishra अब ये मनीष मिश्रा कौन है, अब इसके बारे में भी जान लेते हैं साहब। मनीष नाम थोड़ा सुर्खियों में है, मनीष कश्यप भी सुर्खियों में है वीडियो के कारण, मनीष मिश्रा भी सुर्खियों में है वीडियो के कारण। क्या है कहानी, चलिए पहले मैं आपको कहानी बताता हूं। फिलहाल के लिए संभव है कि आप अरशद वारसी को रिकॉग्नाइज कर गए हो। 3 मार्च की खबर है, अरशद वारसी और उनकी वाइफ को इंडियन स्टॉक मार्केट से सेबी ने बैन कर दिया क्योंकि एक यूट्यूब फ्रॉड हुआ था। फ्रॉड क्या है? अब अगर आपको लगता है कि शेयर मार्केट के बारे में जानकारी कहां से मिले, तो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं एक एप्लीकेशन, नाम है इसका Kuku FM। Link comment box में दिया हुआ है। यहां आप क्या जान सकते हैं साथियों, एक ऑडियो बुक है जो एक ऐसे व्यक्ति की है जिसका नाम है जिम सिमॉन्स, जिन्होंने शेयर मार्केट से बहुत सारा पैसा कमाया और कहते हैं कि उन्होंने अपने मैथमेटिक्स के दम पर पैसा कमाया। ये ऑडियो बुक हिंदी में अवेलेबल है, जिसे आप जाकर कमेंट बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं, पूरे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें बेहतरीन चैप्टर्स हैं, जैसे स्टॉक मार्केट में मैथ्स की कितनी जरूरत है, उतार चढ़ाव क्या होते हैं, जिम का योगदान शेयर मार्केट के लिए क्या रहा है। और ना केवल ये किताब, इसके अलावा भी शेयर मार्केट से संबंधित और जैसे ना एक बेहतरीन किताब है जो लोग इन्वेस्टमेंट के बारे में विचार करते हैं उनके लिए, रिच डैड पुअर डैड, जो कि कोई भी व्यक्ति कभी भी किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट शुरू करता है उससे पहले ये ऑडियो बुक जरूर सुन लेनी चाहिए, ठीक है। ऐसी बहुत सारी लगभग 10,000 से ज्यादा ऑडियो बुक्स और समरीज अवेलेबल हैं इस प्लेटफॉर्म पर। नाम है जिसका कुकू FM, जो कि एक एप्लीकेशन है, ठीक है। यहां पर ये किताबें आपको बहुत ही नॉमिनल, ये ऑडियो बुक्स बहुत ही नॉमिनल कीमतों पर दी जा रही हैं विद इंटरेस्टिंग फीचर्स, जैसे ड्राइव मोड का फीचर है, या फिर नोट्स बनाने का फीचर है, या फिर नाइट मोड का फीचर है कि आप लोग जब सोने जा रहे हैं उस समय कुछ देर के लिए चला दिया और ऑटो टाइमर से वो ऑफ हो गया। इन फीचर्स के साथ आपको यह है उपलब्ध होती है। यहां पर यदि आप मेरा रेफरल कोड AVASTHI50 use करते हैं तो पहले महीने का सब्सक्रिप्शन आपको 99 रुपीज के स्थान पर मात्र 49 रुपीज में प्राप्त होता है। तो अभी जाइए, कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है जहां से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं using my referral code AVASTHI50। मैं आपको एक बार के लिए ये जानकारी देने से पूर्व एक YouTube channel दिखाता हूं। ये दो YouTube channel हैं, एक का नाम है the adviser और दूसरे का नाम है मनी वाइज। दो न्यूज चैनल, मतलब ये YouTube channel है। The adviser जिस पर 8,23,000 सब्सक्राइबर हैं और इन पर 7,66,000 सब्सक्राइबर हैं। क्या घटना है? घटना यह है कि इन्होंने एक ऐसा वीडियो बनाया। कैसा वीडियो बनाया?
विदेशों से मिल गया बड़ा ऑर्डर, करंट प्राइस 10 रुपए, 3 मंथ का टारगेट 80 रुपए, एक साल के अंदर 250 रुपए, ज्यादा से ज्यादा खरीद लो ये शेयर। ये कह करके एक वीडियो बनाया गया the adviser के द्वारा। The adviser नामक जो चैनल है और ये जो मनी वाइज नामक चैनल है, ये दोनों ही मनीष मिश्रा नामक एक व्यक्ति द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं। इन चैनल में जानकारी जो दी गई कि कौन सा शेयर है जो भविष्य में महंगा होने वाला है। इसीलिए आपको याद होगा, हम जब baaten bazar ki पर सेशन करते हैं तो उसमें ये बात स्पष्ट रूप से बार बार बोली जाती है। आजकल ना ये डिस्क्लेमर बहुत ज्यादा जरूरी है कि भैया हम शेयर मार्केट का कोई प्रिडिक्शन नहीं लगा रहे, ये केवल और केवल आपके अपने रिस्क पर आधारित गेम है। मैं बार बार ये चीज आपने बोलता हुआ सुना होगा, बार बार एक चीज का दोहराव कर रहा होता हूं। आप एनालिसिस देखिए, अपने हिसाब से चीजें करिए, काम आपको सूचना पहुंचाने का है। ये जो घटना है ना, ये भी आपको इसीलिए बताई जा रही है। असल में baaten bazar ki जो हमने चैनल शुरू किया था उसके पीछे का बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव क्या था? फाइनेंशियल लिटरेसी, अर्थात लोगों को इस प्रकार की वित्तीय धोखाधड़ी से बचाया जा सके। आजकल वित्तीय धोखाधड़ी के नाम पर जितने तरह के फ्रॉड संभव हैं, जो लोग जितना दिमाग लगा सकते हैं वो लगा रहे हैं। ऐसी चीजों पर अवेयरनेस कैसे आए, इसके लिए फाइनेंशियल लिटरेसी जरूरी है और उसी को ध्यान में रखकर हमने अपना चैनल bbk शुरू किया था। उसमें ही हम ये क्रम आपको आज का बता रहे हैं। क्या कि इन्होंने इन दो YouTube channels के माध्यम से एक फेक मार्केट क्रिएट किया। किसके बारे में किया, अब उसके बारे में चलते हैं। देखिए, एक ना YouTube channel है, सॉरी एक कंपनी है जिसका नाम है Sadhana broadcasted limited. अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं। देखो, पहले तो इन दो YouTube चैनलों को जान लो, अब दूसरी चीज को जानते हैं। साधना ब्रॉडकास्टिंग लिमिटेड ये क्या है? आपने साधना टीवी सुना होगा, आस्था टीवी, साधना टीवी, ये टीवी वो हैं जिन पे सामान्यतः स्पिरिचुअल मैसेजेस आ रहे होते हैं, है ना, टीवीज में मतलब स्पिरिचुअल वीडियोस चल रहे होते हैं। साधना टीवी का जो स्टॉक है उसकी वर्तमान प्राइस आप देखें तो पहचानेंगे 4 रुपये 28 पैसे है आज का रेट, है ना। इसका रेट लगभग इतना ही रहता था, 4-5 रुपए के आसपास। ये पेनी स्टॉक था, सस्ते में मिलने वाला स्टॉक था, है ना। कहते हैं ना 10 रुपए में भी शेयर खरीद सकते हैं क्या, तो वो वाला शेयर था ये। लेकिन आप यहां तारीख देखें 12 अगस्त, वहां 4 रुपए का शेयर 33 रुपए का बिक रहा है। ध्यान से समझना, बड़ा इंटरेस्टिंग मामला हुआ है ये। share manipulation में यूट्यूब की भूमिका देखें आप, कितने रुपए का बिक रहा है? 33 रुपए का एक शेयर बिक रहा है। अच्छा, दूसरा इस मैसेज को यहां देखें, जो शेयर मार्केट में 7 रुपए का है और लगभग इतने का ही पुराने दिनों में था, वो जून 2022 में 53 रुपए का बिक रहा है, एकदम शूट कर गया।
ये क्या है? यही फ्रॉड है असल में। फ्रॉड क्या है अब आप पूरी तरह से समझ जाएंगे। देखो, ये YouTube पर एक वीडियो आता है, 7.5 लाख लोग इसे देखते हैं, फाइन। इसीलिए आपको मालूम होगा सेबी ने यूट्यूबर्स जो हैं या सोशल इन्फ्लुएंसर्स जो हैं उनके लिए भी सख्त हिदायत जारी कर रखी है। आप में से बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे ना, सर आप तो दुनिया भर का नॉलेज हमको क्लासेस में दे रहे होते हैं, आप प्रिडिक्शन क्यों नहीं देते? बहुत सारे लोग पूछते हैं, सर हम अडानी ले लें क्या, सर हम टाटा ले लें क्या, सर हम ये कर दें क्या? मैं एंड में क्या बोलता हूं, ना भैया, आपका अपना सोचना है, अपनी कोई सलाह नहीं है। हम तो आपको खबर बता रहे हैं कि अब ऐसा हो चुका है, ठीक है। तो ये जो कब बातें की जाती है ना, क्योंकि सेबी की गाइडलाइंस हैं। आप में से बहुत सारे लोग पूछते होंगे कि सर इन चीजों में, मेरे पास में हमारे कॉल सेंटर पे तमाम तरह के कॉल आते हैं, सर इस शेयर के बारे में बता दो ना, हम किसी को नहीं बताएंगे। <laughs> अरे क्या बता दें भैया, मार्केट है। अब फर्जी न्यूज से अगर इसको कवर कर दिया ना तो ऐसी स्थितियां होती हैं जो यहां हो रही है। क्या देखो, इसने एक फर्जी न्यूज बनाई। क्या न्यूज बनाई कि जो साधना टीवी है ना, इस साधना टीवी में पैसा लग रहा है अडानी का, अडानी साधना टीवी को खरीदने जा रहे हैं। एक फेक न्यूज लाई जाती है। क्या लगाई जाती है, इधर देखिए, Sadhana broadcast limited is to be going taken over the Adani group. यानी ये ऐसी चीज हो गई, आप सोचो एनडीटीवी का जब अधिग्रहण अडानी ने किया, सोचो उससे पहले ये खबर मार्केट में आ जाती कि एनडीटीवी को खरीदने जा रहे हैं अडानी, तो लोग तो एनडीटीवी का खरीद लेते फटाक से शेयर, क्योंकि पता था कि भाव तो बढ़ जाएंगे, क्योंकि मार्केट में जिसका माहौल चल रहा है भाव बढ़ जाएगा। भाव बढ़ना का मतलब क्या होता है, लोगों को विश्वास होता है कि अब इसके पास पैसा आ गया तो ये और ग्रो करेगा, ग्रो करेगा इसका मतलब हमारी भी ग्रोथ हो जाएगी। तो लोग सोचते हैं सस्ते दामों पर पहले शेयर खरीद लो, जब हमारी ग्रोथ हो जाएगी तब हमारे लिए फायदा हो जाएगा। तो इधर देखो, तो यहां पर इसमें क्या न्यूज फैलाई गई, न्यूज फैलाई गई कि अडानी जो है वो शारदा ग्रुप के, साधना ग्रुप के अंदर पैसे लगा रहे हैं और वो आने वाले समय में ये जो टीवी है ना, जो अभी केवल टीवी चलाती है, ये चैनल यहां से निकल करके मूवी भी बनाने लगेगा। और एक बहुत बड़ी अमेरिका की कॉरपोरेशन है जो इनके साथ 1100 करोड़ रुपए का 4 डिवोशनल मूवी बनाने का कॉन्ट्रैक्ट करने जा रही है। डिवोशनल मूवी मतलब जैसे कृष्ण भगवान पर मूवी बना दी है ना, मतलब इस तरह की फिल्म बनाने के लिए साधना टीवी के साथ में 1100 करोड़ रुपए का एग्रीमेंट होने जा रहा है। भविष्य की प्रेडिक्शन दे दी तो लोगों को क्या लगा, अरे वाह, जब ये भविष्य बता रहा है कि ऐसा होगा तो इनडायरेक्टली मैसेज क्या है, इनडायरेक्टली मैसेज है कि अभी खरीद लिया तो देखो 3 महीने में 80 रुपए का हो जाएगा और यही शेयर एक साल बाद 250 रुपए का हो जाएगा। भाई साहब, ये मनीष मिश्रा नामक जो प्राणी है, इसने ये कारनामा ना केवल किया बल्कि इसने उस कंपनी के जो मालिक लोग हैं उन्हें भी, और मतलब उस कंपनी से जो रिलेटेड डायरेक्ट लोग हैं उन्हें भी, और ये जो अरशद वारसी और इसकी फैमिली है इसको भी कहा आप अपने शेयर इस समय पर बेच देना। कब बेच देना? जब दुनिया महंगे दामों पर ले जा रही हो। फाइनेंशियल एडवाइजर का गेम देखे आप, ये जो एडवाइजर नामक चैनल था इसने क्या काम किया, इसने पहले तो लोगों को, अपने लोगों को सस्ते दामों पर शेयर दिलवा दिए। इसी को pump and dump कहते हैं शेयर मार्केट के अंदर। इसने अपनी तरफ से प्रेडिक्शन देकर के मार्केट को ऊपर चढ़ा दिया और अपने लोगों से कहा कि तुम लोग फटाफट अपने शेयर उस समय बेच देना जब ज्यादा पैसा मिल रहा हो। क्यों? क्योंकि बाद में तो ये न्यूज फुस्सी निकलेगी और ये मार्केट धड़ाम से नीचे आएगा। ऐसे में अरशद वारसी, जो कि मनीष मिश्रा के जानने वाले थे, इन्होंने भी अपने शेयर बेचकर मुनाफा कमा लिया। सेबी, जो कि शेयर मार्केट में कुछ भी हो रहा हो उस पर नजर रखने के लिए जानी जाती है, उसने इस मसले को भी पकड़ लिया कि यार ये तो मामला गड़बड़ चल रहा है। ऐसी स्थिति में सेबी ने साधना ब्रॉडकास्ट चैनल और इस YouTube channel पर पूरी तरह से फॉल्स कंटेंट होने के कारण अपना बैन लगा दिया कि तुम लोग अब ट्रेडिंग नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो ये पूरी प्रक्रिया किस नाम से जानी गई? pump and dump प्रक्रिया। यानी पहले फॉल्स न्यूज फैलाओ, मार्केट चढ़ाओ और मार्केट चढ़ाकर पैसा बना लीजिए। ठीक है साहब, तो ये घटना हुई और इसमें किसने निर्णय लिया? सेबी ने यह निर्णय लिया। अच्छा, इसमें सेबी ने क्या निर्णय लिया? 31 एंटिटीज जिनमें अरशद वारसी, उसकी वाइफ, यूट्यूबर, प्रमोटर, सबको, जैसे श्रेया गुप्ता, सौरभ गुप्ता, संभव गुप्ता, पूजा अग्रवाल, वरुण मीडिया, सबको नाप दिया सेबी ने कि तुम बेटा इस तरीके से पैसे बनाए हो एक वीडियो से। लेकिन यार देख रहे हो आप, वीडियो की असली कमाई तो ये है। आप लोगों को लगता है सर एड से ही पैसे क्यों कमाते हो? <laughs> गजब खेला खेल गए यार ये लोग। अरशद वारसी के बारे में पता चला यानी कितने लाख रुपए तो अरशद वारसी ने, कुछ लाख रुपए बनाए अरशद वारसी ने भी इस चीज से। तो ठीक है, ऐसा ही एक और चैनल था जिसका नाम शार्प लाइन ब्रॉडकास्ट था, उसके साथ भी यही किया गया था। दोनों के साथ में मामला हुआ और इस वजह से लगभग 25-30 लाख रुपए तो इन्होंने और इनकी वाइफ ने इससे कमाए थे। देखो 29 लाख रुपए का तो अरशद वारसी को मुनाफा हुआ और इनकी वाइफ को 37 लाख रुपए का मुनाफा हुआ। रात ही रात में मुनाफे वाले लोग हो गए, लखपति हो गए। ठीक है, ये मामला है। तो सेबी ने कहा कि जिन लोगों को इस मामले की जानकारी थी या फिर जिन्होंने इस जानकारी के बाद शेयर बेचे थे उनको हम पकड़ेंगे।
और उनके साथ पैसा जब्त किया जा रहा है और उसको जब्त करके कहाँ डाला जा रहा है, एक अकाउंट होता है जिसको कहा जाता है एस्क्रो खाता। एस्क्रो खाता मतलब ना आपका ना मेरा, जब तक फैसला है इसमें डाल के रखो, बाद में जब फैसला हो जाएगा जिस भी पार्टी को चाहिए होगा वो इसमें से पैसा निकाल लेगा। ठीक है, उम्मीद है आपको सारी कहानी समझ में आ गई होगी। ये साधना ब्रॉडकास्टर है जिसके साथ में ये सारा काम हुआ। ठीक है, अरशद वारसी ने ट्वीट करके कहा, please do not believe everything you read in the news, Maria and my knowledge about stock is zero, took advice and invested in Sharda and like many others lost all our hard earned money. इन्होंने क्यों लिखा इस बात को? बोले भाई हमें स्टॉक के बारे में कोई जानकारी नहीं है, हमने सलाह ली, सलाह लेने के ऊपर हमारे साथ में हमें क्या काम हुआ वो हमें पता चल गया, अब उस स्थिति में हमें क्यों नाप दिया जा रहा है? बिल्कुल वही वाली चीज है, आप गलत सलाह लेकर के भी फंस गए तो देखो देने वाला तो फंसा तो फंसा, लेने वाला भी फंस गया। चीजें बहुत ही अब मतलब समझ रहे हैं आप, डिजिटल लिटरेसी बहुत तेजी से आ रही है। यहां पर यदि आप मेरा रेफरल कोड AVASTHI50 use करते हैं तो पहले महीने का सब्सक्रिप्शन आपको 99 रुपीज के स्थान पर मात्र 49 रुपीज में प्राप्त होता है। तो अभी जाइए, कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है जहां से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं यूजिंग my referral code AVASTHI50। और हाँ, मुझे ये बहुत अच्छे से समझ आ रही है, क्या आपको भी आ रही है? लिंक कमेंट बॉक्स में है, वहां पर रिप्लाई करके बता सकते हैं।